Hello friends, welcome back to the Manzil Bharat. कैसे हैं आप सब? I hope you all are fine. आज से हम स्टार्ट करेंगे unit 4 of specialization portion of upcoming JKSSB female supervisor exam. Unit 5 and unit 6 हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। जिन्होंने भी वो लेक्चर्स नहीं देखे हैं वो यूट्यूब चैनल पे हमारे जाके सेपरेट प्लेलिस्ट में सारे लेक्चर अपलोडेड है, वहां जाके देख सकते हैं। यूनिट 4 में जो फर्स्ट टॉपिक है that is poverty and unemployment. ये दोनों आपस में एक इंडिविजुअली बहुत ब्रॉड टॉपिक है। आज हम स्टार्ट करेंगे अनएम्प्लॉयमेंट से। देखिए, आपका जो एग्जाम होने वाला है वो ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम होने वाला है। ऑब्जेक्टिव एग्जाम की जो एक बेनिफिट होता है वो ये होता है कि अगर इन केस कोई ऐसा क्वेश्चन आ जाता है जो आपने नहीं पढ़ा है तो आप एलिमिनेशन टेक्निक यूज करके ऑप्शंस को देखकर उनको एलिमिनेट करके फाइनल आंसर पे पहुंच सकते हैं। बट उसके लिए भी सबसे ज्यादा जरूरी है उस टॉपिक की कंसेप्चुअल क्लैरिटी होना। अगर तो उस टॉपिक को आपके कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर है तो आप अगर कोई out of the box question भी आ जाता है तो आप इजीली ऑप्शंस को देख के एलिमिनेट करके आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं। तो हमारी जो प्रायोरिटी रहेगी वो होगी कि हर टॉपिक की जो कंसेप्ट्स हैं हम उन्हें पूरा अच्छे से समझ लें ताकि कोई भी तरीके का क्वेश्चन आए तो हम इजीली उसे हैंडल कर पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अनएम्प्लॉयमेंट से। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि अनएम्प्लॉयमेंट होती क्या है। अगर कॉमन लैंग्वेज में देखें तो हम ये कहते हैं कि हर वो इंसान जिसके पास काम नहीं है उसे हम अनएम्प्लॉयड की कैटेगरी में लेते हैं। बट अगर हम डेफिनेशन देखें जो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने दी है उसके अकॉर्डिंगली क्या है, तो आईएलओ कहता है unemployment involves being out of job, being available for work and actively seeking employment. तो क्या क्राइटेरिया है कि हर वो इंसान जिसके पास काम नहीं है वो अनएम्प्लॉयड है, बट एक और क्वालिटी होनी चाहिए कि he is actively searching for job. वो काम की तलाश में भी है, वो काम के लिए अवेलेबल भी है। वो इंसान जो काम, जिसके पास काम नहीं है और वो काम करना भी नहीं चाहता, उसके कोई भी रीजंस हो सकते हैं। मे बी वो कोई एक्स्ट्रा स्किल गेन कर रहा है मार्केट के अकॉर्डिंगली, तो उस टाइम के लिए उसने एक यू कैन से कि थोड़ी देर के लिए उसने शिफ्ट लिया है तो वो नई स्किल को गेन कर रहा है, तो आप उसे अनएम्प्लॉयमेंट की कैटेगरी में नहीं लेंगे। अगर कोई इंसान स्टार्टअप स्टार्ट करना चाहता है तो वो फाइनेंसेस को ढूंढ रहा है, वो भी उस टाइम पे he is not available for work, तो वो अनएम्प्लॉयमेंट की कैटेगरी में नहीं आएगा। तो हर वो इंसान, every person who is actively seeking employment, ठीक है, that comes under the unemployed category. Fine. So those who are not actively searching for work are not considered unemployed. जो मैंने बताया कि जो इंसान काम की तलाश में नहीं है, काम नहीं करना चाहते, उसके कोई भी रीजंस होते हैं, this may be because of health concerns और जो uh, uh, कुछ कॉलेज, कुछ नई स्किल्स लेने के रीजन से, मल्टीपल रीजंस हो सकते हैं। If they are not available for work तो वो अनएम्प्लॉयमेंट की कैटेगरी में नहीं आएंगे। Next is what is labour force. अब जब हम लेबर फोर्स सुनते हैं तो सिंपली हमारे माइंड में आता है कि लेबर फोर्स क्या हो गया, जो इंसान काम कर रहा है। बट नहीं, लेबर फोर्स में कौन-कौन आते हैं? वो लोग भी जो एम्प्लॉयड हैं एंड वो भी जो अनएम्प्लॉयड हैं। हर वो इंसान जो काम, जिसके पास काम है वो भी, और जिसके पास काम नहीं है, उन दोनों को जोड़ता क्या है कि they are in the search of work. ठीक है, एक इंसान जो काम ढूंढ रहा है उसे अगर एम्प्लॉयमेंट मिल गई वो भी लेबर फोर्स की कैटेगरी में है, जो काम ढूंढ रहा है उसे अभी फिलहाल कोई काम नहीं मिला है वो भी लेबर फोर्स की कैटेगरी में आता है। तो अगर ये क्वेश्चन एमसीक्यू में आता है कि व्हाट इज लेबर फोर्स और ऑप्शंस में आता है कि those who are employed, those who are unemployed और बोथ, तो आंसर क्या होगा? बोथ। ठीक है, तो इसलिए मैंने कहा कि आपको कंसेप्ट क्लियर होना बहुत जरूरी है ताकि आप इजीली ऑप्शन से एलिमिनेट कर सकें। Now, individual not falling into these categories are categorized as being out of the labor force. अब जो इन दोनों की कैटेगरी में नहीं आते, मतलब एम्प्लॉयड और अनएम्प्लॉयड, वो कौन होंगे? वो या तो हो जाएंगे स्टूडेंट्स जो पढ़ रहे हैं, या फिर अनपेड डोमेस्टिक वर्कर्स, ठीक है, जो घरों में काम करते हैं, जैसे हाउसवाइफ वगैरह होगी, जो काम करते हैं उनके, उसके लिए कोई पेमेंट नहीं है, ठीक है, जीडीपी में वो गिनी नहीं जाती है। तो और स्टूडेंट्स, स्टूडेंट क्योंकि पढ़ रहे हैं अभी, तो वो भी लेबर फोर्स में नहीं आते। तो students and the unpaid domestic workers are not counted in labour force, and also those who are not actively in search of work. Fine, तो ये था what is unemployment. Now the unemployment rate. अब हम अनएम्प्लॉयमेंट रेट को कैसे कैलकुलेट करते हैं? तो अनएम्प्लॉयमेंट रेट का जो फॉर्मूला है दैट इज, हम लिखते हैं number of unemployed person divide by labour force multiply by 100। ठीक है, तो अनएम्प्लॉयड क्या हो गया? वो लोग जिनके पास काम नहीं है। डिवाइड क्या कर दिया हमने? टोटल पॉपुलेशन। ठीक है, टोटल पॉपुलेशन में एक्सक्लूडेड कौन है? जो स्टूडेंट्स हो गए या डोमेस्टिक वर्कर्स हो गए जो अनपेड है। ठीक, तो इन दोनों को जब डिवाइड करते हैं मल्टीप्लाई बाय 100 तो we get the unemployment rate. Okay, अभी इंडिया में एक centre for monitoring Indian economy एक ऑर्गेनाइजेशन है जो क्वार्टरली बेसिस पे अनएम्प्लॉयमेंट रेट निकालती है, और रिसेंटली जो उन्होंने मार्च में निकाला है दैट इज अबाउट 7.6%। तो मार्च के अराउंड, मार्च 2024 में, ये जनरली ये वाला क्वेश्चन क्योंकि जो डेटा चेंज होता रहता है ना उससे रिलेटेड क्वेश्चंस कम ही पूछे जाते हैं, तो ये सिर्फ आपकी नॉलेज के लिए कि अकॉर्डिंग टू मार्च 2024 में जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट इंडिया में है दैट इज अराउंड 7.6%।
ठीक, so it's essential to recognize that the unemployment rate can decrease not only due to job creation but also if people decide not to search for work. जैसा हम अनएम्प्लॉयमेंट की डेफिनेशन में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि वही लोग इंक्लूड होते हैं which are in actively search of work, ठीक है, जो काम ढूंढ रहे हैं, काम करना चाहते हैं। तो अगर एक बहुत मेजर प्रोपोर्शन ऑफ पॉपुलेशन ऐसा है जो काम नहीं करना चाहता या काम की तलाश में नहीं है, तो हम उन्हें अनएम्प्लॉयमेंट में नहीं इंक्लूड करते, तो उसकी वजह से भी जो रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट है वो डिक्रीज हो जाता है। फाइन, ओके, तो हमारे देश में जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है उसकी जो कैलकुलेशन है that is done by NSSO। वो क्या है? NSSO, and it comes under ministry of statistics, MoSPI के अंडर ये आता है, आई थिंक। तो okay, so national national sample survey organisation that is NSSO which comes under this ministry के अंडर ये आता है। उनके अकॉर्डिंगली उन्होंने पूरी जो पॉपुलेशन है उनको तीन क्राइटेरियाज में डिवाइड किया है। क्या है? One is working engaged in an economic activity, ठीक है, वो सारे लोग जो किसी ना किसी इकोनॉमिक में भी प्राइवेट सेक्टर हो, गवर्नमेंट सेक्टर हो, स्टार्टअप्स हो, व्हाटएवर इट इज, वो किसी ना किसी तरह की इकोनॉमिक एक्टिविटी में लगे हुए हैं, that comes under the category of employed. Second क्या है? सीकिंग और अवेलेबल फॉर वर्क, जो काम की तलाश में है, काम करने के लिए अवेलेबल है, तो वो कौन सी कैटेगरी में आ जाएंगे? They will come under the category of unemployed. तीसरे क्या आ जाते हैं? Neither seeking nor available for work, जो ना ही काम को ढूंढ रहे हैं और ना ही काम करना चाहते हैं। These are the three categories. तो जो ऊपर की दो कैटेगरीज हैं that is employed and unemployed, इन दोनों को मिला के बनती है लेबर फोर्स। और फॉर्मूला जो है अनएम्प्लॉयमेंट रेट का वो that is unemployed worker divide by total labour force multiply by 100 and we get the unemployment rate. ठीक है, क्लियर है यहां तक? ओके, अब जो मेन इस टॉपिक से जहां से एमसीक्यूज बन सकते हैं वो है टाइप्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट। आपको सिंपल एक डेफिनेशन दी जा सकती है और नीचे ऑप्शंस में पूछा जा सकता है कि ये कौन सी टाइप की अनएम्प्लॉयमेंट है। तो इस चीज को आपको बहुत अच्छे से समझना है। तो सबसे पहले टाइप आ जाता है that is disguised unemployed. Disguise क्या होता है? जो बहरूपिया, जैसे जो शक्ल चेंज कर लेते हैं ना, जो एक्चुअल में जो है वो नहीं दिखाई दे, दैट इज कॉल्ड डिस्गाइज्ड। तो डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयड क्या है? जब भी किसी ऐसे काम में जितने लोग रिक्वायर्ड हैं उससे ज्यादा वर्क कर रहे हो, जैसे सपोज एक छोटा सा लैंड है, एग्रीकल्चर लैंड, जहां पे अगर पांच से दस, पांच लोग काम करें तो नॉर्मल प्रोडक्शन मिल सकती है, बट वहां पर एट प्रेजेंट पांच के बजाय दस लोग काम कर रहे हैं, तो पर पर्सन जो आउटपुट है वो डिक्रीज हो जाएगा।
एक्चुअल में वहां पे जरूरत सिर्फ पांच पर्सन की थी, बट काम कितने कर रहे हैं, दस। तो जो रिमेनिंग फाइव है वो डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट है, ठीक है। कहने के लिए तो वो काम कर रहे हैं, बट एक्चुअल में आउटपुट, उनका आउटपुट जो है वो नेग्लिजिबल है, ठीक है। तो ये कहां पे देखा जाता है, mostly it is seen in the agriculture and unorganised sectors. आप कंस्ट्रक्शन वर्क्स में भी ऐसा देख सकते हैं कि जो पर्टिकुलर काम है कंस्ट्रक्शन का, जहां पे चार से पांच या दस लेबर्स की जरूरत है और वहां पे दस लेबर की जगह पंद्रह लेबर काम कर रही है, तो पर पर्सन को जो पेमेंट होगी वो डिक्रीज हो जाएगी, ठीक है ना, क्योंकि काम तो उतना ही है। तो that comes under the disguised unemployed category, ठीक। नेक्स्ट आता है सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट। सीजनल मतलब मोस्ट, इसमें भी हम एग्रीकल्चर का एग्जाम्पल ले सकते हैं कि एग्रीकल्चर जो हमारा फील्ड है उसमें बारह महीने एक जैसा काम नहीं रहता ना, बारह महीने क्रॉप प्रोडक्शन नहीं होती, तो कुछ टाइम ऐसा होता है जिसमें लैंड फैलो रखना पड़ता है, खाली रहता है, नहीं काम होता फार्मर्स के पास। तो उस टाइप की जो अनएम्प्लॉयमेंट है, क्योंकि बारह महीने तो जो फार्मर है वो अनएम्प्लॉयड नहीं रहा है, बस कुछ पर्टिकुलर महीने हैं जहां पे उसके पास काम नहीं है। वही आप कंस्ट्रक्शन वर्क में भी देख सकते हो, हमेशा नहीं होता, कुछ पर्टिकुलर टाइम ऑफ ईयर में जब कंस्ट्रक्शन वर्क नहीं हो पा रहा है उस टाइम पे उनके पास लेबर वर्क नहीं है, तो that comes under the seasonal unemployment कि कुछ uh, कुछ महीनों में काम है और कुछ टाइम पे काम नहीं है, ठीक। थर्ड आ जाता है स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट। स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है? It is a category of unemployment arising from the mismatch between jobs available and market and the skills. मतलब जिस हिसाब की स्किल्स मार्केट में चाहिए उस हिसाब की स्किल्स जो लेबर फोर्स है उसके पास नहीं है, तो उसकी वजह से अनएम्प्लॉयमेंट आ रही है। जैसे हम देख रहे हैं कि दिन ब दिन टेक्नोलॉजी में चेंज आ रहा है, मॉडर्न टेक्नोलॉजी आ रही है और टाइम के चेंज होने के साथ हर इंसान को अपने स्किल को ब्रश अप करने की, इंप्रूव करने की जरूरत है। अगर जिस जिस तरह का स्किल चाहिए वैसा अवेलेबल नहीं है लेबर फोर्स में, तो वो कहीं ना कहीं अनएम्प्लॉयड, कहीं ना कहीं एम्प्लॉयमेंट की रेस में पीछे रह जाएंगे। तो जिस हिसाब से जॉब्स हैं और स्किल के जो मिसमैच की वजह से अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट होती है, that is called structural unemployment. और ये देखा गया था हमारे देश में सबसे ज्यादा जब हमारे देश में इंडस्ट्रीज को बाईपास करके जो टर्शरी सेक्टर है वो प्रोलिफरेट हुआ था। टर्शरी सेक्टर क्या होता है? जो सर्विस सेक्टर होता है, ठीक है, और सेकेंडरी क्या होता है? जहां पे इंडस्ट्रीज होती है। अब इंडस्ट्रीज में क्या है ना, मैनुअल वर्क ज्यादा है, ठीक है, जिसमें आपको मशीन्स वगैरह को ऑपरेट करना है, बट सर्विस जो टर्शरी सेक्टर आता है, सर्विस सेक्टर में, वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है। तो अगर वैसी स्किल्स अवेलेबल नहीं है तो बहुत से लोग अनएम्प्लॉयड रह जाएंगे। तो that comes under the structural unemployment कि अगर इंडस्ट्रीज में वर्क की जरूरत है और लोगों के पास इंडस्ट्रियल स्किल्स नहीं है, उसकी वजह से उनको जॉब नहीं मिल रही है, या फिर टर्शरी सेक्टर्स में, सर्विस सेक्टर में जरूरत है और लोगों के पास IT knowledge नहीं है, तो इन इस वजह से स्किल और जॉब की मिसमैच की वजह से होता है structural unemployment. Fine. So many people in India do not get job due to the lack of requisite skill. और हमारे देश में सबसे ज्यादा जो है वो that is structural unemployment. क्यों? क्योंकि एजुकेशन सिस्टम कहीं ना कहीं इस चीज में लैग रह रहा है। ज्यादा से ज्यादा जो है आप कहें कि थियोरेटिकल नॉलेज दी जा रही है, जो प्रैक्टिकल नॉलेज है, जो इंडस्ट्रियल नॉलेज है, जो एक्चुअल मार्केट में चाहिए, वो नॉलेज रह रही है। इसीलिए मैक्सिमम जितने भी टेक्निकल डिग्रीज जो लेते हैं वो अनएम्प्लॉयड रह जाते हैं, क्योंकि उनके पास मार्केट ओरिएंटेड नॉलेज ही नहीं हो पाती। ठीक है, तो इंप्रूवमेंट की जरूरत है हमारे एजुकेशन सिस्टम में। नेक्स्ट आता है cyclic unemployment. Fine, cyclic unemployment ये क्या है? It is a result of the business cycle where unemployment rise during recession and decline with economic growth. तो उस टाइप का अनएम्प्लॉयमेंट जो रिसेशन की वजह से आता है, जो हमने कोरोना के टाइम पे देखा, बहुत लोगों ने अपनी जॉब को खोया, क्योंकि कोरोना के टाइम पे हमने देखा इंडस्ट्रियल जो एक्टिविटीज है वो बिल्कुल नेग्लिजिबल हो गई, डिमांड कम हो गया, तो उसकी वजह से इकोनॉमिक रिसेशन भी आया। <clears throat> ये कोरोना के टाइम पे भी हुआ और जो वॉर्स चल रही है वर्ल्ड में, ठीक है, उनकी वजह से भी हुआ। तो जब इकोनॉमिक रिसेशन आता है, ठीक, और इकोनॉमिक ग्रोथ में कहीं ना कहीं थोड़ी सी कमी आती है, उसकी वजह से जब अनएम्प्लॉयमेंट होती है, that is called cyclic unemployment. ठीक, cyclic unemployment figures in India हमने देखा, आप लोगों ने न्यूज में भी देखा होगा कि गूगल ने भी काफी अपने जो उनकी जो लेबर फोर्स थी उसको बहुत कम कर दिया था, ठीक है, ड्यूरिंग द कोविड भी, ठीक। तो this type of unemployment comes under cyclic unemployment. Next is technological unemployment. Structural और टेक्नोलॉजिकल में क्या डिफरेंस है कि टेक्नोलॉजिकल का जो बेसिक है that is due to the change in technology, और स्ट्रक्चरल में स्किल में कहीं कमी रह रही है, जो जॉब, जो जिस तरह की जॉब अवेलेबल है और जिस तरह की स्किल लोगों के पास है उनके मिसमैच की वजह से है, ठीक है। टेक्नोलॉजी एक रीजन हो सकती है स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट का, बट उसमें और भी बहुत से रीजन है, जैसे एजुकेशन का बैकवर्ड होना, प्रॉपर फैसिलिटीज नहीं होना, वो भी एक रीजन हो सकता है। बट टेक्नोलॉजिकल अनएम्प्लॉयमेंट में जो मेन रीजन है that is because of the advancement of technology, जो अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट होती है, that comes under technological unemployment. Okay, next आती है फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट। फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट का ही दूसरा नाम है सर्च अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है। फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट को ही सर्च अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं। अब सर्च आप सुन रहे हैं तो सर्च का क्या मतलब है? ढूंढना। तो ये कौन सी अनएम्प्लॉयमेंट है? जब कोई इंसान अपनी जॉब्स के बीच में ना स्विच करता है in the search for a better employment, वो अपनी जो प्रेजेंट उसकी जॉब है उससे वो सेटिस्फाइड नहीं है, he and he want a better opportunity और बेटर जॉब चाहता है, तो जब वो स्विच करेगा, अब एकदम से उसने एक जॉब छोड़ी तो दूसरी जॉब उसे अवेलेबल तो नहीं होगी, उसे थोड़ी देर सर्च करना पड़ेगा, इंटरव्यूज देने पड़ेंगे, ठीक है ना, उसके बाद उसे नई जॉब मिलेगी। तो वो जो टाइम पीरियड है जिसमें वो एक जॉब को छोड़ के दूसरे पे स्विच करता है, वो बीच का जो टाइम है वो महीनों का भी हो सकता है, साल का भी हो सकता है, दिन का भी हो सकता है, depending upon the skills and the availability of jobs, उस टाइप ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट को कहते हैं फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है। तो frictional unemployment is also called a search unemployment and it refers to the time lag, ठीक है। तो ये जो कुछ कीवर्ड्स है ना, अगर आप ये ध्यान रखेंगे तो आप इजीली इनको रिमेंबर कर सकते हैं। It refer to the time lag between the jobs when an individual is searching for a new job and switching between the jobs, ठीक है। तो दो जॉब्स को जब वो चेंज कर रहा है, उसके बीच में जो टाइम पीरियड है जो उसने लिया नई जॉब को ढूँढने में, उस टाइम पीरियड तक वो अनएम्प्लॉयड रहा, and that is called frictional unemployment. और बेसिकली ये क्यों होता है? It is for the search of better opportunities. ठीक है, एक इंसान जॉब छोड़ के दूसरी जॉब पे क्यों जाएगा? एक बेहतर अपॉर्चुनिटी के लिए ना, इंप्रूव करने के लिए, प्रमोट होने के लिए, तो in the search of better jobs. Okay, <clears throat> next is vulnerable employment. अब वल्नरेबल एम्प्लॉयमेंट क्या है? It means people working informally. अब देखिए इनफॉर्मल और फॉर्मल क्या होता है। फॉर्मल जॉब्स वो होती है जहां पे एक रिटन कॉन्ट्रैक्ट होता है एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में। जो इंसान काम दे रहा है और जो काम कर रहा है ना, उनके पीछे एक लीगल कॉन्ट्रैक्ट है, एक सेट ऑफ रूल्स हैं जो रिटर्न्स हैं, रिटर्न है, उनके अकॉर्डिंगली दोनों के जो बीच का रिलेशन है कि किस हिसाब से पेमेंट दी जाएगी, किस कितने घंटे काम करना है, किस टाइप का काम करना है, किस टाइप की सिक्योरिटीज होंगी, तो वो सब मेंशन्ड होता है। तो वो आ जाता है फॉर्मल सेक्टर में। और दूसरा होता है इनफॉर्मल, जिसके बीच में कोई भी लीगल सॉर्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट या रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में नहीं होता। जैसे कि आप घर में कोई कंस्ट्रक्शन कराते हैं और आप एक लेबर को हायर करते हैं, अब आप कुछ लीगल कॉन्ट्रैक्ट तो उनके साथ नहीं करते, वर्बल पे होता है कि आप इतने दिन काम करेंगे, हम आपको इतना पे करेंगे, आपने ये बनाना, that comes under the informal sector. ठीक है, तो this means people working informally without proper job contracts and thus lacks any legal protection. अब क्योंकि कोई रिटर्न रिकॉर्ड नहीं है, कोई रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, तो लीगल प्रोटेक्शन लैक करती है। कल को अगर किसी इंसान ने किसी को हायर किया काम करने के लिए, किसी लेबर क्लास को हायर किया है, एंड जितने की उसने बात की और वो उतना पैसा उनको पेमेंट नहीं कर रहे हैं, तो लेबर कहाँ जाएगी अपने ग्रीवियंसेस के रिड्रेसल के लिए? उनके पास तो कोई है नहीं कि कोई प्रूफ नहीं है कि उन्होंने ऐसा कहा था या ऐसा प्रॉमिस किया था। तो there is a lack of legal protection. ठीक है, और क्योंकि these people are also deemed under unemployed because they don't have any record. ठीक है, क्योंकि ऐसे जो काम करने वाले लोग होते हैं, जो, जो नॉर्मली फॉर्मल सेक्टर्स में होते हैं, चाहे प्राइवेट हो चाहे गवर्नमेंट हो, उनका एक रिटर्न रिकॉर्ड है गवर्नमेंट के पास कि इतने लोग एम्प्लॉयड हैं, ये यहाँ काम करते हैं, कब इन्होंने काम शुरू किया, कब इन्होंने काम खत्म किया, तो एक रिटर्न रिकॉर्ड है। लेकिन जो ये इनफॉर्मल सेक्टर्स में होते हैं उनका कोई रिटर्न रिकॉर्ड भी नहीं होता, तो वो अनएम्प्लॉयड कैटेगरी में ही आते हैं। और कौन से अनएम्प्लॉयड? वल्नरेबल। ठीक है, क्योंकि कोई लीगल प्रोटेक्शन नहीं है। वल्नरेबल कौन होता है? जिनको इजीली एक्सप्लॉइट किया जा सके। ठीक, तो वल्नरेबल एम्प्लॉयमेंट आ गए which are working under the informal sector. और इनफॉर्मल सेक्टर मैंने आपको बता दिया जहां पे कोई लीगल प्रोटेक्शन नहीं है, कोई रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट नहीं है between the employer and the employ. Okay, it is one of the main types of unemployment in India. तो अगर ऑप्शंस में, क्वेश्चन में, एमसीक्यू में ये आ, आ जाए कि कौन सा main type of unemployment India में पाया जाता है, और अगर उन ऑप्शंस में वल्नरेबल हो तो you will tick mark the vulnerable, otherwise frictional. ठीक, ओके, नाउ अब हम देखेंगे कि what are the causes of employment. ठीक है, जनरली अगर हम सोचें कि अनएम्प्लॉयमेंट का क्या कॉजेस है, तो सबसे पहला रीजन क्या आ जाता है हमारे दिमाग में? लैक ऑफ एजुकेशन। कि प्रॉपर अगर एजुकेशन नहीं है तो इंसान एम्प्लॉयमेंट की सर्च में, क्योंकि उसका जो यू कैन से कि उसकी जो पॉसिबिलिटीज है जहां वो काम कर सकता है वो कम हो जाएगी, क्योंकि उसके पास एजुकेशन नहीं है। ठीक, एजुकेशन होगी, प्रॉपर स्किल्स होगी, तो मार्केट में जिस तरह की अवेलेबिलिटी है वो वहां वहां अपनी जॉब को सर्च कर सकता है। ठीक, तो सबसे पहले आ जाती है lack of education and the requisite skills. Next is rapid growth of population. अब देखिए नेचुरल resources जो है वो तो लिमिटेड है, लेकिन हमारे देश जो है पॉपुलेशन कॉन्टिन्यूसली इंक्रीज हो रही है, तो अब जो बर्डन है resources में वो बढ़ रहा है। ठीक, तो अब जो नंबर ऑफ लेबर फोर्स है, जिन लोगों को काम चाहिए वो कॉन्टिन्यूसली बढ़ रहे हैं, लेकिन काम जो है उतनी तेजी से नहीं बढ़ रहा, तो मिसमैच होगा and there will be rise in unemployment. और हमारा देश अब जो है वर्ल्ड का मोस्ट पॉपुलेशन पॉपुलस कंट्री बन चुका है। ठीक है, तो पॉपुलेशन का अनएम्प्लॉयमेंट के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। ठीक है, तो इसको आप एक पॉजिटिव वे में चेंज कर सकते हैं, किस तरीके से कि हमारे जो देश की पॉपुलेशन है उसी को हम ह्यूमन रिसोर्स, जो प्रोडक्टिव ह्यूमन रिसोर्स में है उसमें कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे? Through the entrepreneurship. अगर हर इंसान के अंदर ऐसी स्किल्स को इनबिल्ड कर दिया जाए, और गवर्नमेंट कर भी रही है वाया वेरियस स्कीम्स, जिससे कि वो एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ जाए, यानी कि अपना छोटा सा कोई कारोबार, छोटे सा जो उद्योग, यू कैन से कि स्मॉल इंडस्ट्री सेटअप करे और काम करे और दूसरों को भी यू कैन से ना एम्प्लॉय कर सके, तो उससे हम ये जो हमारी पॉपुलेशन है जो एक बहुत बड़ा हमारी इकोनॉमी के लिए भी हर्डल है और अनएम्प्लॉयमेंट में भी इंक्रीज कर रहा है, उसे हम एक प्रोडक्टिव ह्यूमन रिसोर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो सेम चीज हम एक वैल्यूएबल मींस की तरह भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि हर देश का जो पॉपुलेशन है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, क्योंकि हमारे देश में भी यंग जनरेशन बहुत ज्यादा है, तो वही देश को आगे ले जा सकते हैं, क्योंकि काम करने वाली तो वही है, चिल्ड्रन और ओल्ड एज वो तो डिपेंडेंट फोर्स में आ जाते हैं। ठीक, तो उन्हें किया जा सकता है by the appropriate skilling which can lead them to the entrepreneurship. Next आता है इमोबिलिटी ऑफ लेबर। ठीक है, कि जहां पे काम है वहां पर लेबर अवेलेबल नहीं है, लेबर फोर्स अवेलेबल नहीं है काम करने के लिए, और जहां काम नहीं है वहां लेबर फोर्स बहुत ज्यादा है। और इसका इमोबिलिटी का रीजन क्या हो सकता है? Because of the attachment to the family, people do not want to go far. मतलब लोग क्योंकि फैमिलीज हैं, कुछ you can say cultural ethos हैं, उसकी वजह से लोग दूर जाके काम करना नहीं चाहते, उसकी वजह से भी अनएम्प्लॉयमेंट और यू कैन से कि ना रीजनल इम्बैलेंस हो जाता है एम्प्लॉयमेंट और अनएम्प्लॉयमेंट में। Fine. Next is defects in education system, जो हमने स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट में पढ़ा कि स्किल्स और जॉब्स के बीच में इम्बैलेंस, उसका रीजन क्या है? क्योंकि एजुकेशन सिस्टम में डिफेक्ट है, एजुकेशन सिस्टम में टाइम के चेंज होने के साथ साथ उसमें मॉडिफिकेशन नहीं आ रही है, उसमें स्किल्स जो प्रैक्टिकल स्किल्स हैं जो इंडस्ट्रीज में चाहिए वैसी स्किल्स जो है स्टूडेंट्स को प्रोवाइड नहीं की जा रही, फोकस है सिर्फ थियोरेटिकल नॉलेज में। तो job in the capitalist world have become highly specialised. ठीक है, अब जितना भी जो ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड है वहां पे जो जॉब्स हैं वो बहुत, क्योंकि आप देखो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ रहा है, नई नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं, तो उसके साथ जो है स्किल्स भी मॉडिफाई करने की ज़रूरत है। तो अब जो है काम हो गया है बहुत स्पेशलाइज्ड, तो एजुकेशन सिस्टम भी वैसा चाहिए जो स्टूडेंट्स में उस स्पेशलाइज्ड स्किल्स को इनकॉर्पोरेट करे। अगर वो नहीं हो पा रहा है तो unemployment rate is bound to increase. Fine. So many people who are willing to work become unemployed due to the lack of skills. वो काम तो करना चाहते हैं बट उनके पास अप्रोप्रिएट स्किल्स ही नहीं हो पाई। उन्होंने पास आउट किया बट जो रिक्विजिट स्किल्स थी मार्केट की वो उन्हें मिली ही नहीं, ठीक। तो they are lacking और they are lacking behind in the race of employment. Fine. It also affects the economy. अब देखिए अनएम्प्लॉयमेंट इकोनॉमी में भी इफेक्ट करता है, क्योंकि देखिए जब किसी भी देश में अनएम्प्लॉयमेंट रेट बढ़ जाता है ना, तो उन लोगों की पॉपुलेशन बढ़ जाती है जो डिपेंडेंट है, जो सोसाइटी को किसी तरह से बेनिफिट नहीं कर रहे, they are depending on the remaining force which are earning, ठीक है। अगर सपोज हम एक छोटी फैमिली का एग्जाम्पल ले लेते हैं जिसमें अगर सपोज तीन लोग हैं जो they are willing to work, लेकिन उनमें से सिर्फ एक ही ऐसा है जिसके पास जॉब है, रिमेनिंग दो के पास जॉब नहीं है, तो it is a family of five, ठीक। तो अब जो एक बंदा है, एक पर्सन है जिसके पास जॉब है, उसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाएगी रिमेनिंग फोर की भी, ठीक। तो डिपेंडेंट नंबर्स ऑफ पीपल जो होंगे वो उस पर ज्यादा हो जाएंगे। और अगर इसका हम दूसरा फेज देखते हैं, अगर तीनों के पास एम्प्लॉयमेंट होगी तो नंबर ऑफ डिपेंडेंट कितने रिड्यूस हो जाएंगे, that will be reduce to two. तो इकोनॉमिक जो ग्रोथ है that will be increase, ठीक है ना। तो जब भी अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ती है तो इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो डिक्रीज होती है, ठीक। These are inversely proportional. और वो क्या है, हर वन परसेंट इंक्रीज इन अनएम्प्लॉयमेंट में जीडीपी रिड्यूस होती है दो परसेंट से। अगर अनएम्प्लॉयमेंट रेट एक परसेंट से बढ़ रहा है तो जीडीपी जो है वो डाउन जाएगी दो परसेंट से, ठीक। तो बहुत ज्यादा जो है इंपैक्ट इकोनॉमिक ग्रोथ पे अनएम्प्लॉयमेंट का देखा गया है। क्यों? Because the number of dependents get increased, ठीक, on the remaining working population. Okay, अब हम देखते हैं कॉजेस हमने देख लिया, टाइप्स हमने देख लिया। Now coming towards the impacts of unemployment, कि अनएम्प्लॉयमेंट का इंपैक्ट क्या है। Okay, so the problem of unemployment give rise to the problem of poverty. ये देखिए, ये जो अनएम्प्लॉयमेंट और पॉवर्टी है ना, ये इंटर रिलेटेड है। देखिए कैसा, किसी इंसान के पास काम नहीं है, काम नहीं होगा तो वो बेसिक नीड्स को फुलफिल नहीं कर पाएगा, उसके पास फाइनेंसेस की कमी होगी, he will lead to the poverty, ठीक है। अब वो पुअर है, उसके पास फाइनेंस नहीं है, मीन्स नहीं है, तो वो अपने बच्चों को प्रॉपर एजुकेशन प्रोवाइड नहीं कर पाएगा जो अप्रोप्रिएट है, प्रॉपर जो स्किल्स uh, जो चाहिए according to the changing needs of the society. अब एजुकेशन नहीं मिलेगी, हम यहां करते हैं, ओके, अनएम्प्लॉयड है, ठीक, unemployed will lead to lack of basic needs, ठीक, बेसिक नीड्स नहीं फुलफिल हो पा रही, फाइनेंसेस नहीं है, ये हो जाएगा पॉवर्टी की तरफ। अब पुअर है तो एजुकेशन नहीं मिल पाएगी प्रॉपर, लैक ऑफ एजुकेशन होगी तो it will lead to lack of skills. ठीक है, तो लैक ऑफ स्किल्स जो होगी उसकी वजह से होगा अनएम्प्लॉयमेंट। तो ये सर्कुलर वे में चलता है, unemployment lead to poverty and poverty lead to unemployment. तो ये एक दूसरे की तरफ घूमते रहते हैं। अगर किसी एक पे भी कंट्रोल कर लिया जाए तो दूसरा अपने आप रेगुलेट हो जाता है। ठीक, नेक्स्ट इज जिन लोगों के पास अन जिन लोगों के पास काम नहीं रहता, जिन भी यंग यंग पॉपुलेशन के पास, उनका ज्यादा चांसेस होता है क्राइम में इंडल्ज होने का, क्योंकि देखिए पैसे तो चाहिए सर्वाइव करने के लिए, अगर उनको कोई लीगल वे नहीं मिल रहा है अर्न करने का तो देयर आर मैक्सिमम चांसेस कि वो इलीगल मीन्स की तरफ जाएंगे फॉर अर्निंग मनी। तो क्राइम रेट जो है कंट्री में वो भी इंक्रीज होता है। And such type of person can easily be enticed by the anti social element. ऐसे लोगों को एंटी सोशल एक्टिविटीज में इंडल्ज करना भी काफी आसान हो जाता है, क्योंकि उनको काम चाहिए, उन्हें पैसे चाहिए, एंड उन्होंने बहुत सर्च किया, उनको एम्प्लॉयमेंट नहीं मिली, तो उनको ईजिली कन्विंस किया जा सकता है किसी भी एक्टिविटी में इंडल्ज करने के लिए। जो मिलिटेंट रिक्रूट्स होते हैं उनका भी बेसिक जो देखा गया है सर्विस में, यही फाइंड आउट किया गया है कि वो जो रीजन होता है बेसिक उनका यही होता है कि उनके जाने के बाद उनकी फैमिली का ध्यान रखा जाएगा, उनको फाइनेंसेस प्रोवाइड किए जाएंगे, तो वो इस माइंडसेट से ऑर्गेनाइजेशन में एंटर हो जाते हैं। ठीक है, तो मतलब अनएम्प्लॉयमेंट रेट हमारे देश के क्राइम रेट को, एंटी सोशल एक्टिविटीज को भी इंक्रीज करता है। फाइन, ओके, नेक्स्ट कि अनएम्प्लॉयमेंट को मेजर कैसे किया जाता है। तो जैसे मैंने बताया कौन करता है, that is NSSO, that is National Sample Survey Organisation, and that comes under the MoSPI, Ministry of Statistics and Programme Implementation. इस मिनिस्ट्री के अंडर आती है एनएसएसओ, जो कि मेजर करता है अनएम्प्लॉयमेंट रेट। अब अनएम्प्लॉयमेंट को मेजर करने के दो different you can say process हैं। One is usual principal and subsidiary status. Usual principal and subsidiary status में पिछले एक साल के अंदर कोई पर्सन कितने दिनों के लिए एम्प्लॉयड था, कितने दिनों के लिए काम कर रहा था, उसके बेसिस पे ये क्राइटेरिया ये सेट किया जाता है कि दैट पर्सन इज एम्प्लॉयड और अनएम्प्लॉयड। ठीक है, कितनी एक्टिविटी देखी जाती है on the basis of activity of previous year, मतलब पिछले 12 महीनों में, पिछले एक साल में अगर मैक्सिमम टाइम ऑफ पीरियड कोई पर्सन एम्प्लॉयड रहा है तो he will be considered as employed, और अगर वो मैक्सिमम टाइम अनएम्प्लॉयड रहा है तो he will be considered as unemployed. So it is comes under usual principal and subsidiary status. दूसरा है current weekly status. Current weekly status में क्या देखा जाता है, पिछले एक हफ्ते का एनालाइज किया जाता है। तो लास्ट वन वीक में अगर पर्सन एक दिन भी, मतलब पिछले सात दिनों में अगर एक दिन के लिए भी काम मिला है या एक दिन में एटलीस्ट वन आवर भी काम मिला है तो he will be considered as employed. ठीक है, तो इसमें जो ड्यूरेशन है that is of seven days.
ठीक, और जो लास्ट हमने देखी थी दैट इज यूजुअल प्रिंसिपल, उसमें जो ड्यूरेशन है दैट इज ऑफ 1 ईयर। ये जो है दोनों का डिफरेंशिएटिंग पॉइंट है, ये आपको ध्यान रखना है कि यूजुअल प्रिंसिपल में 1 ईयर है एंड वीकली में 7 डेज है। ठीक, अब देखिए जब ड्यूरेशन कम हो जाती है, जब आप, अ, एक इंसान का काम पिछले एक हफ्ते में देख रहे हैं तो टाइम ड्यूरेशन कम हो गया, तो उसमें जो है अनएम्प्लॉयमेंट रेट के बढ़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं क्योंकि ड्यूरेशन कम है। एक साल में देखेंगे तो ड्यूरेशन ज्यादा है तो मोर चांसेस है कि उसके पास ज्यादा टाइम के लिए काम हो। ठीक, तो अगर पूछा जाए कि इन दोनों जो प्रोसेस है, दोनों जो, अ, तरीके हैं जिनसे अनएम्प्लॉयमेंट रेट को मेजर किया जाता है, किस तरीके में ज्यादा चांसेस है कि अनएम्प्लॉयमेंट रेट बढ़े, वो है C W S, that is current weekly status. Okay, अब हम पढ़ेंगे उन कुछ इनिशिएटिव्स के बारे में जो गवर्नमेंट ने लाए हैं ताकि अनएम्प्लॉयमेंट रेट को कंट्रोल किया जा सके। तो सबसे पहला आता है integrated rural development programme. Integrated मतलब होलिस्टिक, पूरा मिलाकर रूरल विलेज एरिया का, और दिस वाज कम इन 1980। इसमें ये किया गया था कि एक रूरल में जिस तरह की भी एक्टिविटीज हो, चाहे कंस्ट्रक्शन हो, चाहे डेवलपमेंट के लिए कुछ रोड्स बनाना हो, कुछ भी चीज़ों का कंस्ट्रक्ट करना हो, उनकी कंस्ट्रक्शन भी हुई जाए और उन कंस्ट्रक्शन प्रोसेस के लिए जो एम्प्लॉयमेंट हो, जो लेबर फोर्स हो, वो ली जाए विलेज से ही। ठीक है, तो रूरल एरिया की डेवलपमेंट भी हो रही है और एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट हो रही है। ठीक है, तो ये लाया गया था 1980 में। नेक्स्ट आता है training of rural youth for self employment. तो जैसा मैंने आपको बताया कि हमारे देश की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, उसको हम एक प्रोडक्टिव ह्यूमन रिसोर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं थ्रू द अप्रोप्रिएट स्किलिंग, ताकि वो एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ जाए। तो वही है सेल्फ एम्प्लॉयमेंट। तो इस जो स्कीम है इसके अंदर रूरल यूथ को ट्रेनिंग दी गई ताकि वो खुद का काम स्टार्ट किया, और वो ट्रेनिंग किसी भी चीज की हो सकती है, वो कारपेंटर की हो सकती है, टेलर की हो सकती है, बार्बर की हो सकती है। जैसे अभी रिसेंटली नई स्कीम लॉन्च की है गवर्नमेंट ने, that is, uh, scheme is Vishwakarma, yes Vishwakarma. ठीक है, इसमें भी गवर्नमेंट ये, अ, ये जो स्किल्स हैं, बार्बर की होगी, कारपेंटर की हो गई, जो छोटे-छोटे जिसपे आप, अ, छोटे-छोटे का जो, जो, अ, यू कैन से लाइक कि सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने के लिए स्किल्स प्रोवाइड की जा रही हैं। अगर आपके पास ऑलरेडी मिनिमम स्किल्स हैं, उनको और ज्यादा आपको ब्रश अप करना है तो वो भी प्रोवाइड किया जाएगा। साथ ही उनको, अ, फंड्स भी प्रोवाइड किए जा रहे हैं ताकि वो अपना जो, अ, जो यू कैन से कि इंडस्ट्री सॉर्ट ऑफ या छोटी सी जो शॉप है जो वो ओपन कर सके, तो उसके लिए जो उनको फाइनेंस चाहिए वो भी गवर्नमेंट प्रोवाइड करा रही है अंडर दिस स्कीम विश्वकर्मा। ये रिसेंटली स्टार्ट की है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने। तो इसी का जो, अ, प्रीवियस वर्जन था that was training of rural youth for self employment, जहां पर, अ, बेसिकली स्किल एनहांसमेंट की जाती है गम-, अ, रूरल यूथ की, ताकि वो जाएं सेल्फ एम्प्लॉयमेंट की तरफ। और यहाँ पे जो फोकस है that is towards the S C S T youth and women, क्योंकि वो वल्नरेबल सेक्शन आ जाती है। जो भी स्कीम्स होंगी ना जनरली एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए, तो उनका जो मेन फोकस रहता है that is towards women and S C S T, क्योंकि these are the vulnerable section. और हमारा जो फोकस है वो है होलिस्टिक डेवलपमेंट का, हर सेक्शन ऑफ पॉपुलेशन को साथ लेके चलने का, ठीक। Okay, next is rural development and self employment training institute, ठीक है। तो दिस इंस्टीट्यूट वो सेटअप विद द एम कि प्रॉपर स्किल्स जो है, ये भी इसी की तरह ही है कि प्रॉपर स्किल देनी है for the self employment. So ये बेसिकली था एक particular, particular I think state का, that is, that was of, let me check, rural employment. Okay, with the aim of mitigating the unemployment among the youth, a new initiative was tried jointly by Canara Bank, Syndicate Bank and Shri Dharmasthala Manjunatheshwara Educational Trust. तो इन तीनों ने मिलके बनाया था। आपको ये तीनों का, अ, इतना, ये इतना डीपली नहीं पूछेंगे कि किस किन ने मिलकर इस जो यू कैन से इंस्टीट्यूट को स्टार्ट किया था, बट इसकी जो फुल फॉर्म है that you have to keep in mind, और इस ये किससे रिलेटेड है, क्योंकि अगर आप इसकी फुल फॉर्म याद रखेंगे तभी आप ये फाइंड आउट कर पाएंगे कि ये स्कीम जो है that is related to unemployment, ठीक है, पॉवर्टी से या चिल्ड्रन से या किसी और सेक्शन से रिलेटेड नहीं है, ठीक। तो this was yes basically for the state Karnataka, ठीक है। हाँ, दूसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट इससे रिलेटेड ध्यान रखने के लिए है वो है that is this was related to the state Karnataka. तो रुडसेटी की फुल फॉर्म क्या है, that is rural development and self employment, rural development self employment, ठीक है, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट। ओके, नेक्स्ट आती है जवाहर रोजगार योजना। तो जवाहर रोजगार योजना जो है it was started in 1989 and जो उसमें जो रेशियोज है for the contribution of state and centre that is eighty is to twenty. अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि वो कौन सी टाइप ऑफ स्कीम होती है जिनमें जो स्टेट और सेंटर दोनों कंट्रीब्यूट करते हैं। ये हम ऑलरेडी पहले के लेक्चर में पढ़ चुके हैं, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि अब जवाहर रोजगार योजना जो है वो किस टाइप की स्कीम है, ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम है या सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है। ओके, तो जवाहर रोजगार योजना है जो वो स्टार्ट हुई थी 1989 में and the ratio for the contribution between state and centre is eighty is to twenty. और ये जो है ये बनाई गई थी by merging two erstwhile scheme. वो कौन कौन सी थी? One is NREP, that is National Rural Employment Programme, and second was RLEGP, that is Rural Landless Employment Guarantee Programme. तो इन दोनों स्कीम को मर्ज करके नई स्कीम को बनाया गया, दैट वाज जवाहर रोजगार योजना। तो नाम से क्लियर है, रोजगार है, that is related to employment. तो ध्यान क्या रखना है आपको, वन इज किस टाइप की स्कीम है, सेकंड किससे रिलेटेड है, third the year, and fourth कि किन दोनों को मर्ज करके बनाई गई है। नेक्स्ट आती है most important, that is MNREGA, Mahatma Gandhi rural national rural employment guarantee act.
Right. So it was launched in the year 2005 और ये क्या करती है? It provide social security by guaranteeing a minimum minimum 100 days paid work. इस स्कीम के अंडर जो रूरल यूथ है उनको कम से कम 100 दिन का जो काम है वो प्रोवाइड किया जाता है उन सब लोगों को जो इस स्कीम के अंडर अपने आप को एनरोल कराते हैं, ठीक है। और इसमें कोई पर्टिकुलर स्किल्ड बेस्ड काम नहीं होता है, अनस्किल्ड लेबर फोर्स मतलब जिनके पास कोई पर्टिकुलर स्पेसिफिक स्किल नहीं है वो सारा लेबर यूथ इसमें काम कर सकता है। जनरली जो भी कंस्ट्रक्शन का वर्क हो गया, जैसे गाँव में पंचायत घर को बनाना है या किसी तरह का कोई वेल बनाना है, उन सब काम के लिए, कामों के लिए इन लोगों को एम्प्लॉय किया जाता है और हर यूथ को कम से कम 100 दिन का काम एक साल में प्रोवाइड किया जाता है। और this act provides right to work to people, ठीक है। तो जो लोगों का हक है, फंडामेंटल राइट है काम करने का, वो ये जो स्कीम है वो पूरा करती है। ओके, नेक्स्ट इज प्रधानमंत्री Kaushal Vikas Yojana. So it was launched in the year 2015 and it has objective of enabling large number of Indian youth to take up industrial relevant skill training. जैसा हमने स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट में देखा कि क्या रीजन है, स्किल और जॉब का मिसमैच, तो इसीलिए जो गवर्नमेंट जितनी भी स्कीम ला रही है उसका जो फोकस है that is towards the improvement of skill. तो ये जो स्कीम है दैट इज प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, इसमें इंडस्ट्रियल रेलेवेंट स्किल जो है यूथ को प्रोवाइड की जाती है कि इंडस्ट्री में जिस तरह का काम है, जिस तरह की जो स्किल्स हैं चाहिए वैसी लोग यूथ को प्रोवाइड की जाती है, उन्हें सर्टिफिकेशन प्रोवाइड की जाती है ताकि वो काम ढूंढ सके और काम ले सके, ठीक है, और बेटर लाइवलीहुड ले पाए। Next is startup India scheme. Startup India scheme was launched in the year 2016 and it was toward with the aim to develop ecosystem that promotes and nurture entrepreneurship. Entrepreneurship क्या होती है? अपना काम शुरू करना, कोई भी छोटा सा उद्योग स्टार्ट करना जिसमें आप और लोगों को एम्प्लॉय करें, ठीक है, दैट इज एंटरप्रेन्योरशिप। तो इसी चीज को फोकस करने के लिए, लोगों को इस, यूथ को इस चीज के लिए एनकरेज करने के लिए स्टार्ट किया गया था स्टार्टअप इंडिया प्रोग्राम। आपने जैसे शार्क टैंक आप देखते होंगे आता है, उसमें लोग अपना स्टार्टअप लेके आते हैं, फाइनेंसेस मिलता है, स्टार्टअप स्टार्ट करते हैं, ठीक है, वो और लोगों को भी एम्प्लॉय करते हैं, तो दैट इज एंटरप्रेन्योरशिप, ठीक। तो startup India scheme was launch in 2016 with the aim to develop a ecosystem for entrepreneurship, ठीक। और इसमें जो है बैंक लोन दिया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है स्कीम में, that is from 10 lakh to 1 crore. कहां तक का दिया जाता है ये आपको ध्यान रखना है कि कितना लोन प्रोवाइड किया जाता है स्टार्टअप इंडिया स्कीम के under, that is from 10 lakh to 1 crore. और फोकस ये दिया जाता है कि हर बैंक कम से कम एक एस सी एस टी और एटलीस्ट वन वुमेन को ये लोन प्रोवाइड करे, ताकि जो है जैसे मैंने आपको पिछली स्लाइड में बताया होलिस्टिक डेवलपमेंट हो सके और वल्नरेबल सेक्शन जो है उन पे ज्यादा फोकस किया जा सके, ठीक।
तो कुछ रिसेंट इनिशिएटिव भी हैं गवर्नमेंट के, ये आप खाली इनके जो एक्रोनिम है ये ध्यान रख लें, ताकि आपको अगर ये पूछा जाए कि स्माइल स्कीम जो है वो किससे रिलेटेड है, ज्यादा डीपली आपको इनको करने की जरूरत नहीं है, आपको बस ये पता होना चाहिए कि ये स्कीम किससे रिलेटेड है, ठीक है। कि अगर सपोज आता है कि smile is related to poverty या the development of disabled person, ठीक है, कि अनएम्प्लॉयमेंट है, तो वो आपको पता होना चाहिए। तो first is smile, I think that's okay, smile support for marginalized individual for livelihood and enterprise. Second is PM Daksh, that is also related to unemployment. And third is जो ऑलरेडी मैं आपको पीछे बता चुकी हूं, दैट इज प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। ओके, तो that's it for today's lecture. हमने कंप्लीटली अनएम्प्लॉयमेंट को होलिस्टिकली रीड कर लिया कि अनएम्प्लॉयमेंट होती क्या है, what is its actual definition according to ILO. Second हमने देखा कि what are the types of unemployment, जिससे मोस्टली चांसेस है एमसीक्यू बनने के, ठीक, तो वो आपको कंप्लीटली उसकी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि what is disguised, what is structural. Next हमने देखा what are the causes and impacts, जो जनरल है, अगर आप एक बार रीड आउट करेंगे तो you can easily find out. Next जो इंपॉर्टेंट जिससे एमसीक्यू बन सकता है, that is the measure of unemployment, कि अनएम्प्लॉयमेंट की जो मेजरमेंट है वो किस किस तरीके से की जाती है, ठीक है। लास्टली हमने देखा कुछ स्कीम्स के बारे में, आपको इन स्कीम्स को ध्यान रखना है, इनका कौन सा ईयर है जहां पे वो लॉन्च की गई है एंड किससे ये रिलेटेड है, ठीक है। तो इन सब पे एमसीक्यूज बन सकते हैं। साथ ही आपके लिए एक ये है कि ऑलरेडी हमारा जो कोर्स है कांस्टेबल के लिए वो हमारी वेबसाइट पे लॉन्च हो चुका है और वहाँ पे जो मैथ्स के जो वीडियोस हैं वो पंकिल सर के अपलोड हो रहे हैं, रेगुलर बेसिस पे होते रहे, होते रहेंगे। तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक है, वहाँ जाके वो चेकआउट कर सकते हैं। कुछ इश्यूज की वजह से थोड़ा सा डिले हो रहा था, बट अब रेगुलर बेसिस पे वीडियोस अपलोड होती रहेंगी, तो आप वहां से जाके उसका पूरा फायदा उठा सकते हैं। तो आप नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक आप पढ़ते रहें और keep working hard. Thank you.